नमस्कार दोस्वा, आप Shabhi का बहुत बहुत शहागते दोस्वा, मैं जानता हूँ कि आप पेशे के लिए तड़प रहे हूँ आपकी जुनकाल में पेशों की जरुत बढ़ गई है आपकी जुनकाल में मुज़्वध बढ़ी आई है और पेशे कम पढ़ गई है पेशा शमाल नहीं पाओगी यूं के हैं पेशों में आप डूब जाएंगे दोसों इतना पेशा आएगा कि पूरा जीवन इधर का उधर हो जाएगा खाईश लेकर उचाई का शफ़र आपका बन जाएगा जिया दोसों लेकिन दोसों यहाश में आप इस बात को सुचेंगे कि पेशों की दिकत आखिर किश को नहीं है जिया दोसों पेशों की दिकत सब को है लेकिन दोसों सब में और आप में बहुत यदा फरक है और यह फरक को आप तब ही शुच पाएंगे जब आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे जिया दोसों कवे। दोस्टों ये विडियो में हम आपके जुनकाल के शब्रशें offices बड़े मुद्व आपको देने वाले हैं। जोकि दूस्तों आपकी जुनकाल में होना बहुत इतंटा उख्षक है। जै दूसों क्यूत अक्षार आपके जुनकाल में एशा हुआ है। पेशा बात नहीं कि पेशा आपके पास नहीं आया था दोस्तों आपके पास पेशे तो बहुत आते हैं लेकिन दोस्तों एक इधर से आते हैं तो फिर उधर चले आते हैं एक शमश्या अगर यहां पर शांत होता है तो दूसरी शमश्या आपके शामने खड़े हो चाते हैं ज जबना अवश्यक है उसे पहले दोसों सरपर्तम जो भी बगवान शुन देव के सच्चे वक्त वीडियो को देख रहे हैं दोसों वीडियो को एक प्यारा श्रालाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जाई शुनिदेव लिग दें बगवान शुनिदेव के प्यार व्यविकियो प्राप्ट मध दूस्वों मौन करें ंपिछले शुनिदेव सब्सक्राइड सुनिदेजों के सब दे लें जो फूरा हुआ है कि दीनों दिमाग पर उम्मित लगाई पास जरूर आएंगे जिन पेशों के लिए अभी इस वक्त तडप रहे हैं एक शमय वह पेशों आपके भी पास जरूर आएगा जिया दोस्तों इसी चीजें आपके मन में चलती हैं और आपकी दिन के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं दिन रात एक करके आप अपन जाय क्यों नहीं हो दोस्तों आप हर शमय शाओ का शमधां अपने मुश्कुराइट हैं हमेशा अपने चेहरे पर आप मुश्कुराइट बना करते हैं जया दोस्तों और यह आपके लिए शब से बड़ी खुबी होती है जो कि आपके भागी को भी चमकाता है और आपके जो दोश्मन हैं उन्हें भी आजलाता है क्योंको आप जो होते हैं अपने दुखों को किशी की सामने व्यक्त ही नहीं करते हैं जिनसे श्राओने वालों को किशी परकार की खुशी हो जिया दोस्तों अपने शबी दुखों को आप अंदर ही दबा कर रखते हैं और चेहरे पर मुश्कराट रखते हैं इनकी वज़शी दुनिया आपके रूत्पे का जो है कायल हो जाती है और आप शे करीबी लोग बहुत जादा जलते हैं जो आपके करीब के लोग होते हुआ तो जानने अंजाने में आप शेक बार दिख जायत दोस्तों आपके चाल चलंग को देखते है मन पशंद गाड़ी है घर है बंगला है या फिर बच्चों की परवरिश है दोस्तों आप उन्हें प्राप्त कर सके उन्हें हर चीज़ शूप को देश के अपने मन पशंद चीज़ों को आप खरिश के जया दोस्तों और आप उन शभी के लिए एक अलग ही लेवल पर ज सब्सक्राइब कि कभी कभार आपके जुनकाल में इसी घटना याती है इसी पश्तिती खड़ा हो जाता है कि दोस्तों समय की मार और जो भी आपके जुनकाल में जिमेदारी है जो भी आपके जुनकाल में आपका जो करतब है उन्हें मद्द नज़र रखते हुए दोस्तों आप उम्पने अर्मानों का गला दवा लेते हैं यूँ कहें अपने ख्वाहिश को आप छोड़ देते हैं और दोस्तों श्रमने वाले के ख्वाहिश पर आप ध्यान देते हैं जो भी आपके जुनकाल के घर परिवार के शत्ष हैं उनके महत्पन जमेदारियों को लेकर आप पीछे हर जाते हैं कि नहीं हमें यहां कारेश छोड़ दिने चाहिए और इस श्रमे में श्रमे की भी आपको मार पड़ता है आप देखते हैं कि जब आपकी बूरी पस्तति चल रही होती है तो दोस्तों आपको नुक्षान ज्यादा ही हो जाता है लेकिन दोस्तों आप आप लोग कोशिश करने में कोई भी कषर नहीं छोड़ते चितन आप परियास हो सकता है जितन आप मेहनत कर सकते हैं तो लेकिन आपके जुनकाल में पेशों को लेकर जुटतंगी है कुछ, जादा ही यह जमें बढ़ गया है पिछले शमय के दोरण आपके पास पेसे आते ते रहते ते घर परवार अच्छा भी चलता था लेकि दोस्तों कुछी महिनोश यह आपकी जुनकाल में कुछी शालोश आपकी जुनकाल में शमय आ गया है कि पेशों की जो अर्थिक दंग्या वो बढ़ गई है महिनाई के शालोश आपकी जुनकाल में भी कष्टकारी इस्तियां उत्पन हो रही है वो भी पेशों को लेकर आपका पर्याश शपल नहीं हो पा रहा है वह पेशों को लेकर कि दोस्तों आज के इस युग में हर जगा पेशों का नाम लगा हुआ है जहां भी जाएंगे तो पेशों की सबसे पहली मंग होती है आप कोई भी हैं कितने बी बड़े इंशान क्यों नहों सबसे पहले पेशे से ही लोग बात करते हैं फिर आपक्षे बात करते हैं इसको कि जोड़े और बी जनकाफंगे और बी एशि कवेас और भी जातनाएंगटी होती हैं कुछे कि आपको अकले में अकले हैं अगर बीडशी मिलेगा हम आप शिवि को बता दे कि आपकी जो मंजिल है वहाँ आपको बाशी मिलेगा और दोसटों वह शमय दूर नहीं है वह शमय बहुत ही जड़ आने वाले हैं आप शिवि को बता दे कि इस महिन्य के बाद आपके जुलकाल में क करभा की चाल बदर रही है शनी शुक्र और गुरु की जो इस्तिती होगी आपके लिए आपके लाग करम को दक्षा रहे हैं और भगवान शुनिदेप तो न्याय की देवता है जे दोस्तों वे आपके इशात कभी भी अन्याय नहीं होने देंगे इस बात पर आप विश्वास रखिए आप शिवी को ब करते हैं कि बगवान शुनिदेव कुरूड देवता है दोस्तों आपको बता दे कि बगवान शुनिदेव भले ही शत्रुप गरह में आते हैं लेकिन आप शिवी को बता दे कि ये देवताओं की राजा भी कहलाते हैं न्याय के धिश कहलाते हैं और शबी जातकों के उपर न्याय का तीर शोड़ते हैं जिया दोसों और आप शबी की जुनकाल में भी अब आपको न्याय मिलने वाले हैं पिछले शमय की जो भी महनत है उनका परिणाम अब आपको बहुत जल्द प्राप्त होने वाले हैं जै दोस्तों आपको बदायाते कि गर्वों की चाल में परिवर्तन आपके होने वाले हैं, आपके कुंडली में भी बहुत ये अच्छा बदला होगा, और दोस्तों यह भागे अब आपका बदल जाएगा, जो शमाश्याओं का आप शामना कर रहे हैं, तोस्तों वह आप बद आपकी दूर होने वाली है जो दोसों और इनके लिए आपको कोई उपाई को भी करना चाहिए जो कि आगे वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों इन बातों को भी आप ध्यांश चुनें चैन्दोसों हम आप शुकू बता दें कि अब आपकी जुनकाल में केरियर की चेतर में जो भी आपकी रुकाउटें बढ़ रही थी जिनमें आपको नुक्षान उठाना पड़ रहा था दोस्तों अब उनमें भी गती आने वाली है आपको बता दें कि केरियर के चेतर में आपको बड़ी अपरचुनेंटी मिल सकते हैं लाब के मौके फिर शिया आपके वहश होने वाले हैं आप शुकू बता दें कि पिछले शुमे में आपके शाथ कुछ लोगों ने भी आपके शाथ बहुत इजता अन्याय किया है लेकिंदोस्तों आपको बता है पहले की भगवान शुन्देव है वह अन्याय को कभी भी शेहन नहीं करते जो अन्याय करते हैं उन आपको कोई भी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है अब आपको हर शमय में हर पस्तिती में अपने कदम को फूप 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 रखना है जे दोसुं क्योंकि भगवान शन्डीब आपके जुनकाल में अब महरबान हो चुके हैं आपके ज़नकाल की शारी शमश्याओं का यूंक है तो अब अंती हो जाएगा जो दूस्त आपको बनारदें कि शमईने सी जो गरों की नई प्चाल बदर रहे है जो गरों की परिवरतन हो रही है जो आपकी भाग बदर रहें इनमें दोस्त आपको हर चीज मिलेंगा कुछ ऐसा नया चीज देखन को मिल सकता है जो कि आपके मन को बहुत इजाब पर फुलिद करेगा हम आपको बता दें कि दोस्तों जिस बुरे वक्त में आपने सबी का शाथ दिया था और उन लोगों ने आपका शाथ नहीं दिया था तो दोस्तों अब वक्त आ गया है कि फिर दें कि यह बात भगवान श्रीकिष्ण ने कहीं थी अपने गीता भे कि हमेश अपने दुश्मन को जो ही आपकी विरोधी है वह गलती करता है वह आपको दोखा देता है तो उन्हें माप करके एक बार अच्छे इंसान बन जाओ श्माज की निजरों में लेकिन दोबारा उ कि उनके शाथ रहने की भी आप कोई जरुत नहीं है कि दोस्तों जो शाप होते हैं वह कभी भी अमरित नहीं उगलते हमेशा वह बिश को ही देते हैं और बिश के आसपास होने से भी आपको उनका जहर लग शकता है तो दोस्तों हमारा आप शवीश यही विनमर निवेदन बता दें कि अपने जुनकाल में आप एक चीज का और ध्यान रखें कि पेशों को लेकर जो भी फिचुल करची आप किये थे दोस्तों अब उनको बिल्कुल भी नहीं दोहराना है जहां पर आपको पेशों की जरुत लगे वह में सोच समझ कर उन्हें इन्वेश्ट करें कि दोस्तों पेशाद धन की देवी मालक्षमी होती है मालक्षमी कहती है कि जिस परकार तुम खुद की इज़्जत करते हो जिस परकार तुम अपने जुनकाल में अपने आउसकताओं को इज़्जत करते हो उसी परकार तुम मुझे भी इज़्जत करो मैं कभी भी तुम्हें निराश नहीं होने दूंगी मैं कभी भी तुम्हें शवी के शामने लज़ित नहीं होने दूंगा ज्या दोस्तों आशे ही अपने जुनकाल में आप इन बातों का भीधान रखें कि पेशों की आवश्कता को देखते हुए ही पेशों का निवेश्ट करें ज्या दोस्तों आपके चाल चलन में जमीन अश्मान का फर्क है तो दोस्तों कभी भी उनको मत देखिएगा आप हमेशा अपने जुनकाल की जरुत को देखिएगा जिस चीस के आपको जरुत है उन्हीं सभी चीजों में आप पेशों को लगाए तो दोस्तों इस बात का भी ध्यान अब of tour चाल चों पीजले चीज ने अविश्मे की चिया इज़ें कि जो भी कारी आपने किया है जिने अभी याद करते हैं तो आपको पैस्तावा होता है तो दोस्तら हैं ने यह जो बात है इन्हें अपसों में रखें और आने वाले भूश में इसस का शदीप्यों करें कि जो प पर दौंब होता है बातों का यह आखे नहीं होती उन्हें प्राप्त्ति नहीं होता जो आप अपने जूनकाल में आप इन बातों का भी ध्यान रखे ये जो शबी बात हैं ये सवी बात आपके पेशों को इस पेशों से ही जुड़ी होती है जाथ को आपको पहुत अच्छा उपाये दोसों नित्य आपको अपनी जूनकाल में याद रखना है उपाई करना है वा भागे का भी आपको पूरा शयोग मिलेगा तो दोसों इस मंत्रों का भी और शुपाय का भी आप अच्छिय तरह किसे ध्यान से सुनें तो आई दोसों बात करते हैं दोस्वों मा आप शूब बता दें कि गरोशे बियुनी बरकार की बिमारी में वुत्वन होती है ज्यतों सोगर आपके ब्रहस्पती खराब हो जाए तो पेट की गैस और फिपड़ी की शिमस्या हो जाती है शूर अगर खराब हो जाए तो मूशे बार-बार थूक एकठा होने लगता है जाग निकलना धड़कन का अनिंत्रित होना शारी कमजोर और रख्चाप में दिकत होना या शूर के कारण होता है शातिगर आपके जुनकाल में आपका चंद्र खराब हो गया है तो दिल और आंक की कमजोर होती है अगर शुकर खराब है तो तुवाचा दाद जीब और दात का रोग शनीगर खराब हो जाए तो नेत्र रोग और खाशी की बिमारी राहु घराब हो जाए तो बुखार दिमागी कोई खराबी हो जाना अचानक से चोट दूर्गटना आती यह शब राहु के ही चाल होते ही शादि केतू घर जाए तो रीड जोडों का दर गुपतां के शमल कोई भी रोग ये शुब केतु के कारण होता है तो दोस्तों इंशे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए दोस्तों और आपको लगे कि आपका शूरी खराब चर रहा है तो जूटे हाथ से कभी भी शीर को नाच हुए इस बात का दिन रखें और आपको शमान नो करने शे गुरू खराब हो जाता है पत्नी या फिरिस्त्री का शमान नो करने शे सुक्र खराब होता है आलश करने शे सनी खराब हो जाता है और चुगली करने शे राहु खराब होता है किसी भिखार या फिर भिचुत का मजा कुणाने शे केतु खराब हो जाता है आपके उनकाल में अगर यह समय से चल रही है गराद दोस्ट चल रहे हैं तो दोस्टों इन बातों का अध्यर के बागी को पूरा पूरा सपोर्ट मिलेगा शिब आपको इने कुछ चीजों को चोड़ना है और कुछ आपनाना है तो दोस्टों आप पीछे करके भी सच्चे मन से जैश अनिदेव जरू लिखेगा वदस्वों और शिदिक जनकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद आपका दिन शुब रहे